तो दोस्तों ये हमने लॉगिन कर लिया है। अभी आपको देखिए यहाँ पर दो तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, एक तो ऐड पे, इसके अलावा आप Money Transfer से भी ऐड पे कर सकते हैं। सिंपल Money Transfer पे टैप करना है, अंदर जाएंगे, कभी मतलब ज़रूरत रहा पैसे ट्रांसफर करने की तुरंत, तो यहाँ पर भी ऐड और ऐड और मैनेज पे का ऑप्शन आता है। फिलहाल दोनों ही जगह से आप सेम जगह पर जाने वाले हो, तो ऐड पे का बटन मैं दबाऊंगा। यहाँ पर एक आदमी और उसमें प्लस बना हुआ है, तो इस पर दबाएंगे। जैसे ही अंदर जाते हैं यहाँ पर देखिए ऑप्शन आता है आपके सामने तीन। सबसे पहले आपसे पूछा जाता है इंडिविजुअल या मर्चेंट। अब आपको ध्यान देना है, अगर आप किसी इंडिविजुअल को एज अ पे यहाँ पर ऐड करना चाहते हो तो इंडिविजुअल लीजिए, या फिर मर्चेंट तो मर्चेंट लीजिए। मर्चेंट यानी कि किसी दुकान वगैरह को। इंडिविजुअल में कर रहा हूँ फिलहाल, तो यहाँ पर पहला स्टेप है सिलेक्ट ट्रांसफर टाइप। आप किस प्रकार का ट्रांसफर करना चाहते हैं, बैंक ट्रांसफर अकाउंट नंबर से होगा जो कि, क्रेडिट कार्ड्स में ट्रांसफर, या फिर कार्डलेस कैश। तो हम ऑब्वियसली बैंक ट्रांसफर करेंगे यहाँ पर, तो मैं बैंक ट्रांसफर चूज करता हूँ। तो सेकंड स्टेप आती है भैया अकाउंट कैटेगरी क्या है, सामने वाले की, आपकी नहीं, आपकी तो पता है एप्लीकेशन को, तो सामने वाले की यहाँ पर डालनी है भाई HDFC bank है या फिर नॉन HDFC bank है। नॉन HDFC में सारी, सारे बैंक आ जाएंगे जो कि HDFC नहीं है, आप समझ सकते हैं, SBI, CBI जो भी है। यहाँ पर नॉन HDFC में सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि मेरा एक बैंक है जो नॉन HDFC है। यहाँ पर नेम ऑफ अकाउंट, जिसका अकाउंट आप ऐड करना चाहते हैं उसका नाम डाल दीजिए, जैसा मैं डाल रहा हूँ। नाम डालने के बाद अकाउंट नंबर डालना होगा, तो अकाउंट नंबर डालते हैं। नीचे री एंटर करना है क्योंकि कंफर्म होना चाहिए भाई। अकाउंट नंबर डालने के बाद थोड़ा नीचे स्लाइड करेंगे, अकाउंट टाइप यहाँ पर सेलेक्ट करना है, तो उसका टाइप क्या है, सेविंग है, करंट है, ओवरड्राफ्ट है, कैश क्रेडिट है, लोन है, अकाउंट है या फिर एनआरई है, वो डाल दीजिए। सेविंग अकाउंट है तो सेविंग हम यहाँ पर डाल देते हैं। उसके बाद आता है दोस्तों IFSC की बारी। IFSC के लिए आपको यहाँ पर टैप करना होगा। इस जगह पर जैसे ही आप टैप करेंगे फाइंड IFSC का ऑप्शन आता है। सबसे पहला या तो फिर आप IFSC code directly डाल दीजिए अगर आप सामने वाले ने आपको प्रोवाइड किया है, नहीं किया है तो बैंक नेम और ब्रांच नेम आप यहाँ से डाल सकते हैं। बैंक नेम डालिए भाई और ब्रांच नेम डालिए और आप यहाँ से फाइंड कीजिए। ये फाइंड करने में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, लेकिन एप्लीकेशन जो है फाइंड करके दे देगी। सेंट्रल बैंक ऑन इंडिया लिखा है इसलिए फाइंड नहीं की, सीधी सी बात है, फाइंड कीजिए। तो एक छोटा सा जो अक्षर है वो भी यहाँ पर प्रॉब्लम कर सकता है, ध्यान में दीजिएगा। जैसे हमने स्पेलिंग सुधारी, यहाँ पर देखिए सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया आ चुका है। नीचे इसको सेलेक्ट कर लेना है, चेक कर लेना है कि ये IFSC सही है या नहीं। अगर आपके पास है तो नहीं है तो फिर कोई बात ही नहीं। सेलेक्ट करते हैं, करने के बाद नीचे आते हैं, कंटिन्यू करते हैं। वैसे अगर आपने गलत IFSC डाला तो समझिए कि ये नहीं ऐड होगा, क्योंकि बैंक खुद भी जो है चेक करते हैं। जैसे आपने कर दिया, इन्होंने बोला था newly added payee will be activated after thirty minutes of successful authentication, यानी कि 30 मिनट के बाद ही वो एक्टिव हो पाएगा। If no funds are transferred to an added payee for more than twenty four months the payee will be activated. अगर दो साल तक आपने इनको कोई भी पैसा ऐड नहीं किया, कोई भी पैसा नहीं ट्रांसफर किया, तो वो अपने आप हट जाएंगे। ठीक है भाई, दो साल के अंदर एक आध रुपये कर देना। कंफर्म करते हैं और देखिए ये बोलते हैं भैया आपको एक OTP आएगी आपके मोबाइल नंबर पर, मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको दिया रहेगा, इस पर एक OTP आएगी, वो हमको बता दो, तो हम करते हैं कंटिन्यू। ठीक है भाई बता देना। OTP एक इन्होंने भेज दी है। अब या तो आपके फ़ोन में ही सिम है, OTP ये डायरेक्टली डिटेक्ट कर लेगा, या फिर आप एंटर मैन्युअली का बटन दबा सकते हैं। एंटर मैन्युअली करेंगे, OTP डालेंगे, ये OTP हमने डाल दी यहाँ पर। कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू जैसे करेंगे बोले you have successfully added a payee, done करेंगे। अभी हम जब देखते हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई तो नहीं दे रहा होगा, लेकिन मैं ऐड मैनेज पेई पर जब जाऊँगा तो यहाँ पर मुझे देखिए पेई दिखाई देता है। अगर मैं यहाँ पर डायरेक्टली कोशिश करूँ तो यहाँ पर देखिए क्योंकि एक्टिवेट नहीं हुआ है, तीस मिनट के बाद यहाँ पर आ पाएगा, क्योंकि इसको ट्रांजैक्शन अभी हम नहीं कर सकते, तीस मिनट के बाद कर सकते हैं। लेकिन ऐड मैनेज पेई पे अगर मैं सेलेक्ट करूँ, इस वाले बटन पर सेलेक्ट करूँ, तो यहाँ पर मुझे दिखाई देगा कि भाई ऐड तो हो गया, तुमने तो कार्यक्रम अपना कर दिया है पूरा का पूरा, अब कम कर सकते हो। अगर डिलीट करना है तो इसी पर जाकर के, मतलब जिस भी पेई को आप डिलीट करना है उसको टैप करिए और अंदर की तरफ आपको ऑप्शन मिलता है डिलीट पेई का, ये बटन सिंपल से दबा देंगे तो कंफर्म करने के बाद आपका डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों ये है तरीका, सिंपल आप जाएंगे और चेक कर सकते हैं। अगर आपको मज़ा आया वीडियो देख करके तो लाइक का बटन ज़रूर दबाना, सब्सक्राइब ज़रूर करना। आज के वीडियो में इतना ही, thank you so much.